हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज मैं आप सबके लिए एक्सप्लेन करने जा रही हूँ Flash Season 4 का एपिसोड नंबर 10। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था डिवो जो कि अपने गल रहे पुराने शरीर को छोड़कर अपने हाईटेक डिवाइस के जरिए डोमिनिक के शरीर पर कब्जा कर चुका था और फिर अपने पुराने शरीर के कत्ल के इल्ज़ाम में बैरी को गिरफ्तार करवा देता है। और अब कहानी आगे बढ़ती है एपिसोड नंबर 10 के साथ, जिसकी शुरुआत सीसीपीडी से होती है, जहां की इस वक्त बैरी लॉकअप में बंद है और सारी की सारी सबूत ही उसके खिलाफ है। क्योंकि फ्रेंड्स, अगर आपने स्टार्टिंग से देखा होगा तो डे फर्स्ट से ही डिवो और मार्लिज ने बैरी के खिलाफ झूठी एफआईआर करनी शुरू कर दी थी। इससे सीसीपीडी में सभी को ऐसा लग रहा था जैसे बैरी ने सच में गुस्से में क्लिफोर्ड डिवो की हत्या कर दी है। इसके बावजूद भी अपने पावर का यहाँ पर इस्तेमाल करते हुए कैप्टन सिंह कुछ देर के लिए बैरी को स्टार लैब अपने दोस्तों से मिलने की अनुमति दे देता है। तो वहीं अब आगे हमें स्टार लैब में दिखाया जाता है, जहां पर डिवो की इस नए चाल के कारण खलबली मची होती है। सभी बैरी के लिए काफ़ी परेशान होते हैं क्योंकि सारे सबूत ही बैरी की तरफ ही इशारे कर रहे होते हैं, जिस पर Iris बैरी को यह दिलासा देती है कि बैरी का केस सेंट्रल सिटी की बेस्ट लॉयर सेसिल संभाल रही है, इसलिए बैरी को घबराने की जरूरत नहीं है। और अब चूंकि बैरी के केस की पहली सुनवाई के लिए उसे कोर्ट हाउस में शामिल होना था, सभी बैरी के साथ कोर्ट हाउस के लिए निकल पड़ते हैं, जहां पर जो डिबनी को साइड में लाकर डिवो के घर पर नजर रखने बोलता है ताकि उन्हें कोई तो मार्लिज के खिलाफ सबूत मिल सके। तो इधर अब हमें डिवो के घर पर दिखाया जाता है, जहां पर डोमिनिक के शरीर में डिवो का सारा फंक्शन सही तरीके से चले उसकी कैलकुलेशन डिवो कर रहा होता है, जिसे चुपचाप मार्लिन दूर से खड़ी होकर ही देख रही होती है। तब यहाँ पर डिवो मार्लिज के करीब जाकर मार्लिज को डोमिनिक के शरीर के साथ कंफर्टेबल होने बोलता है, क्योंकि ये शरीर भले ही डोमिनिक का था पर अब इसका दिल और दिमाग तो डिवो का ही है। आगे अब कोर्ट हाउस की प्रक्रिया शुरू होती है, जहां पर मार्लिज का लॉयर एक एक कर बैरी के खिलाफ सारे सबूत पेश कर रहा होता है। अब इसी बीच यहाँ पर जोय को बैंक से मेटा ह्यूमन होने का अलर्ट मिलता है, जिसे देख अब जोय, डिबनी, सिस्को, हैरिसन और कैथलीन कोर्ट हाउस से चले जाते हैं। तब बैरी के लिए यहाँ सिर्फ Iris रुक जाती है। आगे जोय क्राइम सीन पर पहुंचता है तो वहाँ कोई भी चोरी नहीं हुई होती है, बस सभी बैंक के स्टाफ बेहोश वहीं पर पड़े होते हैं, जिसे कि हॉस्पिटल में अब भर्ती कर जोय डिबनी के साथ बिना किसी को बताए डिवो के घर के बाहर से मार्लिज पर नजर रख रहा होता है। तभी ये देखते हैं मार्लिज के घर पर डोमिनिक है, जिसे कि मार्लिज किस कर रही है, जिसे देख यहाँ पर जोय और डिबनी खुश होते हुए इनकी तस्वीर निकाल लेते हैं, ये सोचकर कि शायद इस तस्वीर से बैरी को बचाया जा सके। तो इधर अब हमें कोर्ट में दिखाया जाता है, जहाँ पर सारे सबूत बैरी के खिलाफ देखकर सेसिल बैरी को ये आइडिया देती है कि क्यों ना बैरी अपने Flash वाली बात जज को बता दे, शायद इससे कुछ बात बन सके। जिस पर बैरी और Iris कुछ देर के लिए यहाँ सोचने का वक्त लेते हैं। आगे ब्रेक के बाद कोर्ट हाउस की प्रक्रिया फिर से शुरू हो जाती है, जिसमें मार्ली झूठे या रोने का नाटक करते हुए बैरी के खिलाफ गवाही देती है कि किस तरह पहले वीक से ही बैरी डिवो को परेशान कर रहा था, कि तभी यहाँ कोर्ट में जोए और डिबनी पहुँचते हैं, जो कि सेसिल को मार्लिज और डोमिनिक की किस करते हुए वाली तस्वीर दे देते हैं, जिसे कि जब जज के सामने सेसिल पेश करती है तब मार्लिज यहाँ पर झूठा रोने का नाटक करते हुए एक झूठी कहानी सुना देती है कि चूंकि मार्लिज के हस्बैंड पैरालाइज्ड है, उन्होंने ही मार्लिज को ये पूरा हक दिया होता है कि मार्लिज जिसके साथ खुश रहना चाहती है वो उसके साथ रह सकती है। अब इस गवाही से बैरी वाले केस पर कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। और फिर इसी गवाही के साथ यहाँ पर मार्लिज जल्दबाजी में कोर्ट से जाने लगती है, जिसे कि Iris रोक कर ये झूठी गेम खेलने रोकने को बोलती है। तब यहाँ पर मार्लिज Iris की ओर खिल्ली उड़ाते हुए यहाँ से चली जाती है, जिसे देखकर Iris को काफ़ी गुस्सा आता है और वो गुस्से में कोर्ट हाउस के अंदर जाकर जज को बस बैरी की Flash होने वाली बात बताने ही वाली होती है। तभी यहाँ पर बैरी अपने सुपर स्पीड से बिना किसी के दिखे ही Iris के पास आकर इसे ऐसा करने से रोक लेता है, ये बोलकर कि बैरी की सच्चाई सामने आते ही सभी बुरे लोग बैरी के करीबी लोगों को नुकसान पहुंचाने लगेंगे बैरी को कमज़ोर करने के लिए, और बैरी इस तरीके का रिस्क मोल नहीं ले सकता, जिसे सुन अब Iris भी ऐसा करने से रुक जाती है। तो दूसरी तरफ अब हॉस्पिटल में एडमिट लोगों के मिले रिपोर्ट के मुताबिक उन सभी पर किसी जहर का असर है, ये देखकर Flash टीम ये समझ जाती है कि सिटी में जो मेटा घूम रहा है उसकी बॉडी से पॉइजन रिलीज हो रही है, और फिर ये लोग उस पॉइजन वाले मेटा की लोकेशन ढूंढने में लग जाते हैं, जिसके कुछ देर बाद आखिर में इन्हें उस मेटा की लोकेशन मिल ही जाती है, जहां पर पहले तो इस मेटा से निपटने के लिए सिस्को, किलर फ्रोस्ट, हैरिसन जाते हैं। तो वे देखते हैं इस मेटा का शरीर हरे रंग का होकर चमक रहा है। It means कि इस मेटा के शरीर पर पॉइजन पूरी तरीके से हावी हो गया है, जो कि किसी भी वक्त अब यहाँ पर ब्लास्ट कर सकती है। अब यहाँ पर से सिचुएशन अपने हाथ से निकलता देख सिस्को इस डेंजर अलर्ट की मैसेज कोर्ट में बैरी को दे देता है, जिसे देख के बैरी जल्द से 10 मिनट का इमरजेंसी काम बोल यहाँ से निकलकर सीधे सड़क पर पहुँचता है, जहाँ पर हैरिसन इसे बताता है जहाँ पर डॉक्टर हैरिसन इसे बताता है कि इस मेटा को फौरन ही कहीं दूर ले जाना होगा। तब बैरी यहाँ सबसे पहले तो डॉक्टर हैरिसन वेल से ये पूछता है कि कौन से अर्थ पर लाइफ नहीं है, it means कि इस जहर को कहाँ भेजा जा सकता है, जिस पर हैरिसन इसे अर्थ 15 का नाम बताता है। आगे बैरी इस पॉइजन से भरे मेटा के चारों ओर घूमकर वैक्यूम पैदा कर इस मेटा के सारे पॉइजन को बाहर निकाल देता है और फिर फौरन ही सिस्को को अर्थ 15 के लिए ब्रिज ओपन करने बोलता है। अब जैसे ही यहाँ पर सिस्को ब्रिज ओपन करता है, बैरी सारा पॉइजन अर्थ 15 पर भेज देता है और बैरी की इस तरकीब से उस शख्स की भी जान बच जाती है। तो फ्रेंड्स, बैरी इस शख्स की जान इसलिए बचाना चाह रहा था क्योंकि अपने शरीर में हुई इस पॉइजन के बारे में इस शख्स को भी मालूम नहीं थी और वो बार बार बैरी से अपनी जान की भीख मांग रहा था। आगे अब बैरी स्टार लैब से अपनी ट्रीटमेंट करवाकर वापस से कोर्ट हाउस पहुंचता है तो वहाँ लाख कोशिश करने के बाद भी सेसिल बैरी को निर्दोष साबित नहीं कर पाती है।
और फिर जज यहाँ पर सारे मिले सबूतों के अनुसार बैरी को क्लिफोर्ड डिवो का कातिल करार देते हुए उम्र कैद की सज़ा सुनाता है। जहाँ पर एपिसोड के आखिर में हमें बैरी को दिखाया जाता है, जिसे कि आयरन हाइट जेल में भेज दिया जाता है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इससे आगे की स्टोरी ना बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, जिसे देखने के लिए ना आप हमारे चैनल पे यूँ बने रहे। और साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर मेरे चैनल को ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब कर ले, ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो डालूँ ना आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और इसी के साथ अगर फ्रेंड्स आप चाहते हो कि मैं आप लोगों के साथ अपना face reveal plus Q and A वाली वीडियो शेयर करूँ, तो उसके लिए आपको बस एक छोटा सा काम कर लेना है। मेरे आज से आने वाले सारे वीडियोस पे टेन के लाइक पहुँचाना है। अगर जिस दिन मुझे दस दिन लगातार तक मेरे सारे वीडियोस पे टेन के लाइक दिख जाएंगे ना, उसके नेक्स्ट डे ही पक्का मैं अपना फेस रिवील वाला वीडियो आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.